नमस्कार अर्दैनिक मेरर में सबका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ सुर्वी महाजन। चलिए रुख करते हैं आज की लोकल अपडेट पर। भदरोवा चपकी पुल के नीचे मिले दो शव, शव मिलने से इलाके में फैली संसनी। डमडाल पुलिस ठाना के तहट भदरोवा गाम में चकी खड के बीचों बीच दो लोगों के शव बरामत हुए हैं। पुलिस ने दोनों शव को कबजे में लेकर कारवाई शुरू कर दी है। चकी खड में दो लाशे मिलने की सूचना डमडाल पुलिस को दी गई। डमडाल पुलिस ठाना प्रभारी, हरीश गुलेरिया पुलिस टीम सहीद मोके पर पहुँचे और शव को अपने कब से मिलेकर आसपास से सक्ष, जुटाए, चकी खड में शव की सूचना मिलते ही आतिरिक्त पुलिस अधिक्ष, अशोक रत्मी मोके पर पहुँच गए। त इंजाब के रात्सव अधिकारियों को मौके पर बुलाया गया। जांच परताल के बाद रात्सव अधिकारियों ने घटना वाली जगह हिमाचल में होने की पुष्टी की। जिसके पश्चात हिमाचल पुलिस द्वारा शव को कबजे में लेकर कारवाई आगे बढ़ सकी पुलिस ने दोनों शवो को बड़ी मशक्त के बाद चकी खट से सड़क तक पहुंचाया। इसमें से एक महिला और पुरुष है। अभी तक इन शवो की शिनाकत नहीं हो पाई है। पुलिस द्वारा दोनों शवो को 72 घंटे तक शिनाकत के लिए नूरपूर अस्पताल मे रखा गया है। पुलिस द्वारा धारा 174 तहत मुकदम दर्चकर कारेवाई अमल में लाई जा रही है।